दोस्तों, आज मैं आपको jaisi nanad waisi bhabhi कहानी सुना रही हूँ।
भाभी, ओ भाभी, अरे आप अब तक तैयार नहीं हुई। ये चौथी बार भेजा है माँ ने आपको। अगर अब की बार आपको लेकर नहीं गई तो आपका तो पता नहीं, मेरी जरूर पिटाएगी। बस ये ब्लशर और लिपस्टिक लगा लूं, बस दो मिनट फिर चलते हैं। ये कहकर घर की नई नवेली बहू मानसी वापस से अपना मेकअप करने लगी। उसकी ननद सोमी उसके पास आकर खड़ी हो गई और फिर, बाप रे भाभी, आपकी पलकें तो झड़ गई।
ये देखकर सोमी कहती है,
<laughs> नहीं सोमी, ये नकली पलकें हैं, ये देखो लैश ग्लू से इन्हें आंखों पर लगाते हैं। कमाल है ये तो। और
और ये क्या है भाभी?
ये ये ब्लशर और ये हाइलाइटर है और ये है आई शेडोज की पैलेट। और एक चीज दिखाऊं, ये देखो, ये मेरा लिपस्टिक का कलेक्शन।
अरे वाह भाभी,
आपके पास तो मेकअप का कितना सारा सामान है, मेरे पास तो बस एक गुलाबी लिपस्टिक है जो मेरे बहुत जिद करने पर माँ ने दिलवाई थी, वो भी एक साल पहले। अरे पर ऐसा क्यों, तुम्हारी में तो लड़कियां कितना मेकअप करती हैं। हाँ लेकिन माँ को मेकअप बिल्कुल भी पसंद नहीं, न खुद करती हैं और न मुझे करने देती हैं।
अच्छा चलो कोई नहीं।
अब से मेकअप के लिए तुम्हें जो कुछ भी चाहिए हो तुम मुझसे ले लेना। अब उससे अच्छा ये नहीं होगा कि आप ही मेरा मेकअप कर दिया करो, क्योंकि सच बताऊं तो मुझे मेकअप करना नहीं आता। <laughs> हम्म तो फिर चलो आओ यहाँ बैठो, मैं आज ही तुम्हारा मेकअप करती हूँ।
सोमी तभी उछलकर खुश होकर कुर्सी पर बैठ गई।
और मानसी भी बड़े मन से उसका मेकअप करने लगी। लेकिन इस सब में ये दोनों भूल ही गई कि बाहर मानसी का इंतजार हो रहा था।
जब बहुत देर हो गई, सोमी अपनी भाभी को बाहर नहीं लाई
तो सोमी की माँ कल्याणी खुद मानसी के कमरे में आई और
और वहां का नज़ारा देख उसका पारा सातवें आसमान पर चढ़ गया।
सोमी, तुझे किसने भेजा था यहाँ ये लीपा पोती करवाने के लिए? अब माँ वो मैं मैं वो बस अब थोड़ा सा मतलब बस ऐसे। माँ जी आप सोमी पर नाराज मत होइए, मैंने ही रोक लिया था, शायद आपने इसे ध्यान से नहीं देखा। देखिए ना, सिर्फ हल्के से मेकअप में कितनी सुंदर लग रही है। सुंदर, एक नंबर की भूतनी लग रही है, बिल्कुल तेरी तरह। ए सोमी, जा सबसे पहले मुंह धोकर आ और फिर सबका चाय नाश्ता दे।
माँ की फटकार सुनकर सोमी डर गई।
और चुपचाप मुंह धोने के लिए चली गई। उसके
उसके जाते ही कल्याणी ने अपनी बहू मानसी से कहा,
खबरदार जो आइंदा कभी मेरी बेटी को अपने जैसा बनाने की कोशिश की तो। क्यों माँ जी, मेरे जैसा बनने में क्या बुराई है? कोई एक बुराई हो तो बताऊं भी। घर के सारे काम छोड़कर ये लाली लिपस्टिक लगाने में रहेगी, तब तो बस गई इसकी गृहस्थी। तुम्हारा क्या है, बड़े बाप की बेटी हो तो जितना चाहे खर्च करती होगी अपने इन लाल पीले नीले डिब्बों पर, लेकिन हमारे घर की लड़कियों को हमने हमेशा से यही सिखाया है कि जितनी चादर हो उतने ही पांव पसारने चाहिए। लेकिन माँ जी, बस मुझे तुमसे बहस करने का कोई शौक नहीं है। बाहर मोहल्ले की औरतें घंटे भर से इंतजार कर रही हैं, अगर फुर्सत मिल जाए तो दिखाना उन्हें भी अपना ये रंग बिरंगा मुंह, वरना तो फिर वो वापस चली ही जाएंगी।
ये कह के कल्याणी वहां से चली गई।
और उसके पीछे पीछे मानसी भी घूंघट डालकर बाहर आ गई। कल्याणी के दो बच्चे थे।
बड़ा बेटा विनेश और एक छोटी बेटी सोमी।
विनेश और मानसी एक ही कॉलेज में पढ़ते थे और वहीं पहले दोस्ती, फिर प्यार और फिर शादी का फैसला दोनों ने एक साथ किया। कल्याणी हमेशा से इस रिश्ते के खिलाफ थी, क्योंकि उसे लगता था कि अमीर घर की लड़की उसकी छोटी सी गृहस्थी को संभाल नहीं पाएगी और ना ही विनेश उसके नखरे उठा पाएगा।
दूसरी ओर मानसी की सोच इससे एकदम अलग थी।
मानसी, मैंने तुमसे पहले कहा था कि माँ के साथ तुम एडजस्ट नहीं कर पाओगी। हर बात पर ताने मारने की आदत है उनकी। देखा नहीं, सोमी बेचारी से डरा धमका कर रखती है। मेरी मानो तो हम अभी से ही
नहीं विनेश, हम माजी और सोमी को छोड़कर कहीं नहीं जाएँगे। तुम खुद ही सोचो, हमारे अलावा उनका है ही कौन?
बस यही सोचकर मैं भी चुप रह जाता हूँ। तुम्हें पता है मानसी, माँ हमेशा से ऐसी नहीं थी। जब बाबूजी ज़िंदा थे तो उन्हें भी सजने सदरने का बहुत शौक था। लेकिन बाबूजी के जाने के बाद रंगों से एक अजीब सी चिढ़ हो गई उन्हें। शायद कम उम्र में विधवा हो जाने का जो दुख मेरी माँ ने झेला है, उसी वजह वो आज ऐसी हो गई है।
कोई बात नहीं विनेश, मैं समझती हूँ। और मेरा यकीन करो, मुझे माजी की किसी भी बात का बुरा नहीं लगा। बस अब मुझे उस दिन का इंतज़ार है जब मैं उनका दिल जीतकर उनके चेहरे पर मुस्कुराहट ला सकूँ।
फिर एक दिन।
ओफो, आज फिर आटा गीला हो गया मुझसे। अब क्या करूँ? माँ जी देखेंगी तो बहुत गुस्सा करेंगी।
तभी सोमी वहाँ आई और बोली,
नहीं करेंगी, क्योंकि माँ के आने से पहले ही मैं इस आटे को ठीक कर दूँगी। लाओ भाभी, मुझे तो। Thanks Somi, सच में अगर तुम ना होती तो मेरा क्या होता? अरे भाभी, ये इतना बड़ा भी काम नहीं है। वैसे भाभी, आपको आज शाम को कुछ काम है क्या? आप अच्छा छोड़ो, जाने दो। अरे, ऐसे कैसे जाने दो? बताओ ना, मैं बिल्कुल फ्री हूँ शाम को। क्या सीखना है आज? अब मुझ, वो मुझे ना आई लाइनर लगाना सीखना है। मेरी सारी दोस्तें लगाती है, पर मुझे ही नहीं आता। हम्म सिखा तो मैं दूँगी, लेकिन तुम्हें उसकी हर रोज प्रैक्टिस करनी होगी, तभी हाथ सेट होगा। अच्छा तो फिर जाने दो। आज तो माँ कीर्तनों में गई है तो लगा सकती थी, पर रोज कैसे लगाऊँगी? तुम खुद को नहीं लगा सकती, पर मुझे तो लगा सकती हो। क्या मतलब भाभी? मतलब ये ननद रानी कि आज से हर शाम जब माँ जी पूजा पाठ करती हैं तो मैं तुम्हें फुल मेकअप करना सिखाऊँगी। और हर सुबह जब माँ जी मंदिर जाती हैं तो तुम मेरा मेकअप किया करना। इससे तुम्हारी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और माँ जी को पता भी नहीं चलेगा। मानसी की बात सुनकर सोमी बहुत खुश हो
फिर कुछ दिनों बाद।
अरे बिमला, तूने मेरी सोमी को देखा क्या कहीं? हाँ देखा ना, तेरी बेटी को भी और तेरी बहू को भी। वो नुक्कड़ पे जो ब्यूटी पार्लर है, उसी तरफ़ जाते देखा था दोनों को। अब बुरा मत मानना कल्याणी, दुनिया भर की बहुएँ अपने ससुराल के रंग में रंग जाती हैं, लेकिन तेरे यहाँ तो उल्टी गंगा बह रही है। जैसी भाभी थी, अब ननद भी वैसी ही बनती जा रही है। <laughs>
कल्याणी को अब एक एक पल काटना भारी हो रहा था।
वो आज सोमी और मानसी दोनों पर बरसने वाली थी और फिर उन दोनों के घर आते ही आ गई महारानी। सोमी, आज तो तू नहीं बचेगी, लेकिन उससे पहले जरा मैं इसके दिमाग ठिकाने लगा दूँ। क्यों री? तुझे कहा था ना मैंने कि मेरी बेटी से दूर रह, लेकिन तू नहीं मानी। बता बता क्यों लेकर गई थी इसे ब्यूटी पार्लर, हैं? अपने जैसा बनाना चाहती है इसे भी। माँ, चुप हो जाओ, तुम्हें कुछ नहीं पता। चुप हो जा सोमी, वरना तेरी टांगे तोड़ दूँगी। तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझसे पूछे बिना इसके साथ जाने की?
तभी सोमी का भाई भी वहाँ आ गया।
क्योंकि उसका जाना ज़रूरी था माँ, और ये दोनों ब्यूटी पार्लर नहीं, बल्कि मेरे साथ सोमी के एडमिशन के लिए गई थी।
एडमिशन सोमी का? कहाँ और मुझे इस बारे में कुछ क्यों नहीं बताया?
क्योंकि अगर तुम्हें बता देते तो तुम सोमी को कभी जान ही नहीं देती। माँ, मैंने और मानसी ने सोमी को एक अच्छे इंस्टीट्यूट से ब्यूटिशियन का कोर्स करवाने का फैसला किया है।
नहीं, कोई ज़रूरत नहीं फालतू पैसे बर्बाद करने की। और ये सब करके क्या करेगी सोमी? तेरी बीवी के जैसी बनेगी। नहीं माँ जी, सोमी मेरे जैसी नहीं बल्कि मुझसे कहीं बेहतर बन सकती है। ये देखिए, शहर में पिछले महीने जो मेकअप कंपटीशन हुआ था उसमें सोमी फ़र्स्ट आई है। बड़े बड़े मेकअप आर्टिस्ट को पीछे छोड़ दिया इसने। वो भी तब जबकि इसके पास कोई प्रोफेशनल डिग्री नहीं है। और तभी उसके हाथों को थामे सोमी ने कहा, माँ, मैंने ये सब आपसे छुप कर किया, उसके लिए मुझे माफ़ कर दो। लेकिन सच तो यह है माँ कि मैं भाभी जैसी कभी बन ही नहीं सकती, क्योंकि वो लाखों में एक है। वो मेरी भाभी भी है, दोस्त भी है और शायद वैसी माँ भी जिसकी मुझे हमेशा से ज़रूरत थी। सोमी के शब्दों ने इस बार कल्याणी के दिल को झकझोर दिया और
अब उसको अपनी गलती का एहसास हुआ।
उसने सोमी के सिर पर प्यार से हाथ फेरा और फिर आँखों में शर्मिंदगी लेकर मानसी की तरफ़ हाथ जोड़ लिए, क्योंकि वो समझ गई थी कि उसके घर के लिए मानसी से अच्छी बहू और कोई हो ही नहीं सकती थी।
दो गंवार बहुओं से परेशान सास।
मुंबई शहर में राजरानी अपने तीन बेटों के साथ रहती थी। राजरानी का सबसे बड़ा बेटा धीरज एक बैंक में सरकारी कर्मचारी था, जबकि मंझला बेटा पुनीत और सबसे छोटा बेटा आरव बेरोजगार थे।
राजरानी का परिवार शहर के रईसों में से एक था।
धीरज की शादी शहर की ही एक मॉडर्न लड़की एकता से हुई थी, जबकि पुनीत और आरव अभी कंवारे थे। सासू माँ, आज मेरी फ्रेंड्स घर पर किटी पार्टी के लिए आ रही हैं तो मैं पार्लर जा रही हूँ तैयार होने के लिए। अच्छा लेकिन तुमने तो मुझसे इस बारे में पूछा ही नहीं। अब क्या मुझे पार्टी करने के लिए भी आपसे परमिशन लेनी होगी माँ जी? ओहो अच्छा ठीक है, तू जा, घर का काम मैं देख लूँगी। इसीलिए तो मैं आपसे कह रही हूँ कि मेरे दोनों देवरों की शादी आप करवा दीजिए। आखिर मैं भी कब तक अकेली इस घर की जिम्मेदारियों को उठाती रहूँगी? उनकी शादी हो जाएगी तो मुझे भी थोड़ा आराम मिल जाएगा। अरे बहू, शादी तो उन नालायकों में करवा दूँ, पर उन दोनों निकम्मों से शादी आखिर करेगा कौन? शहर की कोई लड़की तो उन निकम्मों से शादी करने से रही। तो माँ जी, फिर गाँव की कोई लड़कियाँ ले आइए। अगर शहर की लड़की के चक्कर में रही तो ऐसा ना हो कि दोनों देवरों की उम्र ढल जाए और गाँव की लड़की भी ना मिले फिर उन्हें। तुम सही कह रही हो बहू, अब भले ही मुझे गाँव की लड़कियों को ही बहू क्यों ना बनाना पड़े, लेकिन अब मैं उन दोनों की शादी करके ही रहूँगी।
अगले ही दिन राजरानी ने अपने पंडित जी को बुलाया।
और अपने दोनों बेटों के लिए लड़की ढूँढने के लिए कहती है।
कुछ दिन बाद ही पंडित जी ने
पंडित एक ही गाँव की दो लड़कियों, रेशमा और कोमल का रिश्ता लेकर आता है।
दोनों ही लड़कियाँ देखने में बहुत खूबसूरत थीं।
इसलिए उनकी फ़ोटो देखकर राजरानी झट से शादी के लिए हाँ कर देती है और फिर
फिर दो महीने के अंदर ही दोनों को
दोनों को अपनी बहू बनाकर घर ले आती है। राजरानी उनकी आरती उतारते हुए कहती है, हमारे घर में दोनों नई बहुओं का स्वागत है। अब अपने पैर से कलश गिराकर गृह प्रवेश करो बहू रानी। आज से ये घर हमारे साथ साथ तुम्हारा भी है। अरे मोरी मैया, ये तो कितना बड़ा घर है। इतना बड़ा तो अपने गाँव का पंचायत घर भी नहीं है। क्यों री कोमल, सही कहा ना हमने? सौ टका सच कहा दीदी, हमको तो ऐसा लागत है जैसे मैं खुली आँखों से कोनो सपना देख रही हूँ।
इन दोनों को इतना खुश देखकर एकता और राजरानी भी खुश हो जाती है।
लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनके घर आई ये गाँव की बहुएँ आगे क्या क्या कारनामे दिखाएँगी।
फिर अगले ही दिन
अरे मोरी मैया, ये अलमारी यहाँ रखी हुई है, हम तो सारे घर में इसे ढूंढ रहे थे, पर पता नहीं ये जेठानी जी ने इसमें इतनी सारी सब्ज़ियाँ और फल काहे रखे हैं। रेशमा जल्दी से उसमें से सारा सामान निकालती है और अपने सारे कपड़े उसमें रख देती है।
तभी उसकी सास वहाँ आई और बोली,
अरे बहू, ये तुम क्या कर रही हो? माँ जी, हम अपने कपड़े अलमारी में लगा रहे हैं। लेकिन मंझली बहू, ये अलमारी नहीं, फ्रिज है। फ्रिज? वो का बीमारी है? बहू, इसमें कपड़े नहीं बल्कि फल, सब्ज़ियाँ, दूध और पीने का ठंडा पानी रखा जाता है। अरे मोरी मैया, तभी ने तो हम कहें कि ये ठंडी और लाइट वाली अलमारी तो हम पहली बार देखे हैं। उधर कोमल अपने हाथ में फूलों की माला लेकर इंग्लिश टॉयलेट पर चढ़ाते हुए उसके आगे हाथ जोड़कर खड़ी हो जाती है।
तभी एकता उसके पास आई और बोली,
ये अरे कोमल, ये तुम क्या कर रही हो?
तुमको दिखता ना है का जेठानी जी, हम इसको प्रणाम कर रहे हैं। तुम पागल हो गई हो क्या? भला टॉयलेट को कोई हार पहनाकर उसको प्रणाम करता है क्या? आप नहीं जानती जी जी, हमरे पूरे गाँव में टॉयलेट नहीं है। हमको तो संडास के लिए रात में भी जंगल जाना पड़ता था। हमरे लिए तो ये बड़ी ही कमाल की चीज़ है जेठानी जी। तुम सचमुच में गाँव की गवार।
हो, ऐसे ही दिन बीत रहे।
हाय मोरी मैया, इन सामानों में तो कितनी धूल मिट्टी जमा है। लागत है सासू माँ और जेठानी जी इसकी बिल्कुल भी सफ़ाई नहीं रखती हैं। हमरी जेठानी को तो खुद की पुताई करने से ही फुर्सत कहाँ है जो इन सब पर ध्यान दे। अब हम इसको ऐसा चमकाएँगी कि सबकी आँख खुली की खुली रह जाएगी। हाँ।
ये कहकर वो ये सारा सामान उठाकर बाथरूम में ले गई और
जाती है और वॉशिंग मशीन में पानी डालकर धोने के लिए डाल देती है। तभी उसमें से ज़ोर ज़ोर की आवाज़ आने लगती है। हाय मोरी मैया, लागत है भूकंप आने वाला है। हमको जल्दी से जाकर टेबल के नीचे छुप जाना चाहिए, नहीं तो कहीं ये घर हमरे ऊपर ही ना गिर जाए। रे
फिर रेशमा भाग कर गई और टेबल के नीचे छुप गई।
तभी मशीन की आवाज़ सुनकर राजरानी वहाँ आती है। ये मशीन इतनी ज़ोर से आवाज़ क्यों कर रही है? राजरानी भागकर वॉशिंग मशीन के पास जाती है और उसे बंद कर देती है। हे भगवान, ये हो क्या रहा है इस घर में? फ्रिज में कपड़े रखे जा रहे हैं, मशीन में लैपटॉप धुल रहा है, टॉयलेट को माला पहनाई जा रही है। ओफो, पता नहीं क्या होगा मेरे इस घर का।
फिर राजरानी ने रेशमा को आवाज़ मारी और
और कहती है, रेशमा बहू, जी सासू माँ, हम यहाँ छुपे हैं इस टेबल के नीचे। लेकिन तुम वहाँ क्यों छुपी हुई हो? सासू माँ, भूकंप आने वाला है, आप भी हमरे साथ छुप जाओ, नहीं तो ये भूकंप कहीं आपको भी ना ले डूबे। कोई भूकंप नहीं आ रहा है, जल्दी से टेबल के नीचे से बाहर आओ। क्या हुआ? भूकंप चला गया क्या? तभी वहाँ एकता और कोमल भी आ जाती है और राजरानी उनको सारी बात बताती है। अरे तुम दोनों गवार हो क्या? तुम दोनों की वजह से हमारा लाखों का नुकसान हो गया। हे भगवान, पता नहीं कहाँ से ये गवार हमारे पल्ले पड़ गई। मैंने सोचा था घर में दो बहू और आ जाएँगी तो मेरी सारी सिरदर्दी खत्म हो जाएगी, लेकिन मुझे क्या पता कि गाँव की गवार से अपनी बेटों की शादी करने के बाद मेरी सिरदर्दी और बढ़ जाएगी। हम्म, अपनी सास और जेठानी के ताने सुनकर कोमल और रेशमा की आँखों में आँसू आ जाते हैं।
और उन्हें अपने किए पर बहुत पछतावा होता है।
कोमल रोते हुए अपनी सास से कहती है, सासू माँ, हम दोनों गाँव से आई है। हमरे पूरे गाँव में कोनो के घर ही सब सामान नहीं है। इसे हमको नहीं पता कि इनका इस्तेमाल कैसे करना है। हमने ये सब जानबूझ के नहीं किया, हमको माफ़ कर दीजिए। जेठानी जी, सासू माँ, हम गाँव से आई है तो शहर के तौर तरीके सीखने में हमको थोड़ा समय तो लगेगा ना। अनजाने में ही सही, पर हमसे लाखों का नुकसान तो हुआ है ना। उसके लिए हमको बहुत शर्मिंदगी है। अगर आप हमें शहर के तौर तरीके सिखा देंगी तो हम सब अच्छे से कर पाएँगे। उन दोनों की बातें सुनकर एकता और राजरानी को उन पर दया आ जाती है और उन्हें भी इस बात का एहसास होता है कि इसमें उनकी गलती नहीं है। तुम दोनों भी मुझे माफ़ कर दो, मैं समझ ही नहीं पाई कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। अब से तुम्हारी ये बड़ी बहन अपनी दोनों छोटी बहनों को शहर के सभी तौर तरीके सिखाएगी। हुँ? ये पागल थे जो बिना तुम्हें कुछ समझाए ही तुम पर चिल्लाते रहे। अब से हम मिलकर तुम दोनों को शहर के सभी तौर तरीके समझाएँ।
फिर कुछ ही दिनों में उन दोनों के
दोनों के पहनावे से लेकर उनकी बोली तक और काम में काफ़ी बदलाव आ जाता है और वो दोनों जल्द ही सही सलीके से काम करना सीख जाते।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानियाँ पसंद आई हो तो like, share, comments and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.